भारतनी सुरक्षानी प्रथम लाइन इवी बॉर्डर सिक्यूरिटी फोर्स द्वारा पंचोतेर आजादी ना अम्रोत माउस फिट इंडिया मुवमेंट अंतरगत जम्मूती डांडी ओगनी सोतानों के एमैस टाइकल थोननों उजा खाते सदभावना चरिटेबल ट्रस तथ उजा एपी एमसी द्वारा भव ये सम्मान करायू हतु पंचोतेर वर्ष आजादी का अम्रोत माउस अंतरगत आपना दिसनी प्रथम लाइन नी सुरक्षावी बॉर्डर सिक्यूरिटी फोर्स द्वारा हम फिट तो भारत फिट फिट इंडिया मुवमेंट अंतरगत जम् साइकल्थोन ड्रेली पूर्ण थनार छे अजे समग्र देश मां फिट इंडिया हम फिट तो भारत फिट ना सारा संदेश सा थे आ यात्रा आजे उजा मुखा में आवी पहुंचता उजास्थी सद्वावना चेरिटेबल टस्थ था एपी एमसी उजा द्वारा बोव्य स् उजा मा प्रवेशी हा थी जिन्वे एपी एमसी उजा खाते कुब मोटी संख्या मा उजा वास्यों सिस्त बद उबा रही ने साइकल्थोन ड्रेली ने पुस्प वर्षावी ने स्वागत करवा मावी हतु तथा उजा ना एनसीसी ना क्रेडिट पन आ रेली मा जोड़ाया जादी का अमरत महुस्व मना रहा है जिसमें सीमा सुरक्षवल की रेली जो की 15 अगस्त को ऑक्ट्राई पोस्ट से जम्मू से रवाना हुई थी आज 41 मा दिन है और आज हमने उजा में प्रवेश किया है और ए रेली 2 अक्टूबर को गांधी जी के जन्म दिन पर उनकी कर् नेकले हैं जिसमें आजादी का अमरत महुस्व जो मनाये जा रहा है उसमें विसेश प्रिकार के मिशन है फेट इंडिया मूवमेंट जिसको हम सपोर्ट कर रहे हैं जिसमें हमारे सौ साइकलिस्ट हैं जम्मू से लेके यहां तक की तक्रीवन 2000 किलोमेटर की यात्रा है जिस में साइकलोथाउन प्लस फ्रीडम रन रिले रन को हम सपोर्ट कर रहे हैं और साथ में दोड़ भी रहे हैं इसके अलावा ग्रीन इंडिया क्लीन इंडिया और एक भारत सेश्ट भारत और इसके साथ में हम और भी जो हमारे मिशन है साथ में इस्पेसली आपका आत्मिर्व भारत को भी हम मिशन को सपोर्ट करते हुए आगे बढ़ रहे हैं आज हमारा एपी एमसी ने पूरा ब्यापारी मंडल ने एमेले साहिवा ने और सद्भावना ट्रिस्ट ने जो स्वागत किया है उससे हमें एक उर्जा मिली है और हम आगे आज गंतब इस्थान जो हमारा महस आना में वहां पर हम नाइट हल्ट करेंगे उसके बाद हम आगे की यात्रा अहम्दाबाद तक की कलते हैं आजे हमें बहुत धन्यता अनुबविये छे के आजा दिना पंचो तेर्मा वर्ष अम्रूत मौत सम निमिते गणा बदा उद्देशों साथे आपना बॉडर ना ज आईकल रिली ने आई अतरे बदारेला छे समग्र उझा सहर वेपारी एसोशेशन सर्वे खेड़ूतो बदा जाजे ए रिली ना धन्यता अनुबवी और बदानों स्वागत करूँ छे अनुपसी चावडा दिव्यांगनी समहशाना